नमस्कार आप देख रहा है टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचरन सोचा भी नहीं होगा जी हां हम बात कर रहे हैं इन दौर के चंदन अगताना शेच में कारपेंटर सुजीत की जो की दो दन पहरे यूपी से काम करने इन दौर आया था और रात करीब दस बजे सुजीत अपनी पत्नी से चार्जिंग पर लगे मुबायल चे बात कर रहा था तब ही सुजीत के चिलानी की आवाज आई जिस पर सुजीत का भाई दोड़कर पहुँचा और देखा तो सुजीत नीचे गिरा हुआ पढ़ा था वहीं गंबी रहात में सुजीत को पर करने आया था यहां पर गए संडे को आया था तो कल काम खत्म हो गया तो हम लोग सोचा निकल जाएंगे तो भाई था मेरे चाचा कर अगरका तो बहाई आज रात को मच चलो तो सुब में चलते हैं तो खाना मीना खाया साड़े दूजी इसके बाद दुकान दोड़ था तो आज मिट के बाद मुझे हावाज आया रे भी यह बचाओ बस इतना ही आया मुझे लगा क्या हुए मैं दोड़ के गया उदर देखा तो पड़ा हुआ था नीचे मीचिगिर्या हुआ था अब करन बारा था उसके करन बारा था चार्जर दूसरे के लिए तो वहां पड़ा अभी सर मैं भी उसको देखा नहीं तो पैसे बता हुए मेरा नम संजीविश्व करमा आपके लगता हुए मैं उनके बड़े पपा का लगता हूँ कि दो मर्क मिले मुझे अभी रातर जी मर्क लगांग ये सोला मिला है अभी थाना चंदनगर से जहां छेतु यह मर्तक सुजीत पिता रधे नारण विश्व करमा उमर पच्ची साल निवासी आसु इस्टोर विक्रम इस्वार रंजीत हनुवान ये परिजन बता रहे हैं इसकी मुर्ति हुए है क्या करता था ये लोग कारपेंटर काम करते थे कहां के रहने वाले थे ये वैसे में तो रहने वाले हैं लोर्या तैसल मडिया हूँ जिला जोन पूर उत्तर प्रदेश के थे तो पता नहीं है अभी मैंने परिजनों से इस बाच खाली के वल लाज परिजन का वी कतन के बादी कुछ हो पाएगा अभी तो काफी सारी चीजे सेश हैं यह तो अब बता रहे हैं पिछले दस-पंदर दिन पहले आये थे यहां पर काम करने के लिए विसे में इनका वी निवास इनका मंबे बता रहे हैं इस बारे में पूरी जांश अब आज नहीं हुए है मैं आभी सिर्फ मरक मिला इसके बाद पीम के बाद देखते हैं क्या कतना भी लिया नहीं को मैं यह से जेरुद दिन शेक थाना चलता हुए टाइम नुज दिखिये अब आपके मोबाई और स्माथ टीवी पर लाइए प्लेस तो से दाउनोट करें टाइम स्माथ टीवी आप